सो वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का अगेन स्वागत है NEET बायोलॉजी डाउट रामबाण सेशन में। तो इस सेशन में हम लोग देखेंगे विसरण, सुसाध्य विसरण, सक्रिय परिवहन, परासरण और अंतःशोषण, इन सब के मध्य जो छोटे-छोटे अंतर हैं उन सभी को समझेंगे। और हाँ, ये वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है तो इन सब वर्ड्स को अच्छे से समझिएगा। ओके, तो देखिए पहला है विसरण। विसरण यह एक निष्क्रिय गति है जो अणुओं के कम दूरी तक गति हेतु परिभाषित की जाती है। यहाँ पदार्थों की उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गति होती है। देखिए विसरण क्या है कि उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर जो भी द्रव गति करेगा वो होगा आपका विसरण, और इसमें कोई भी ऊर्जा का उपयोग नहीं होगा। ओके, अब देखिए विसरण का दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि विसरण किसी जीवित तंत्र पर निर्भर नहीं करता। विसरण जीवित तंत्र पर निर्भर नहीं कह, नहीं करता कहने का अर्थ है कि अगर आप किसी कोशिका में अगर ये करवाएं तो ऐसा सेम टू सेम होगा, लेकिन अगर आप यहीं अगर किसी मिट्टी की बात करें और पानी रख देते हैं तो क्या होता है, मिट्टी सीधे पानी के अंदर जाता है और उसको फुला देता है। तो यहाँ क्या हो रहा है, ये जीवित तंत्र पर निर्भर नहीं कर रहा। और वहीं अगर हम लोग पादप की बात करें तो पादप में गैसीय गति का ये एक अकेला माध्यम है। जैसे अगर आप अपने घर में एक अगरबत्ती जलाते हैं तो उसका धुआं सब तरफ अपने आप फैल जाता है, उसमें कोई ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती। तो ये है आपका विसरण कि अपने आप वो फैल जाता है अपनी उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर। अब ऐसा देखते हैं हम लोग सुसाध्य विसरण में। सुसाध्य विसरण में भी हम लोग का सांद्रता प्रवणता बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, ये भी सांद्रता प्रवणता के अनुसार ही होता है। लेकिन अब क्या होता है, हमारा जो कोशिका झिल्ली होती है ना, ये कोशिका झिल्ली ये, ये कुछ अणुओं को पार होने नहीं देती। जैसे स्पेशली जल रागी अणु जो है उनको यहाँ से पार नहीं होने देती, तो उनके लिए एक स्पेशल प्रोटीन होता है। तो इस प्रोटीन से जो अणु पार होते हैं ये भी निष्क्रिय गति द्वारा ही होते हैं। तो यहाँ से पार होने वाले अणुओं को हम लोग सुसाध्य विसरण कहते हैं। एक बार इसका लैंग्वेज पढ़ते हैं। यह भी एक, एक प्रकार का विसरण है जिसमें अणु जलरागी होते हैं, अतः अणु झिल्ली प्रोटीन द्वारा निष्क्रिय रूप से गति करते हैं। यहाँ भी अणु जलरागी ही, इसीलिए डायरेक्ट तो पार नहीं कर सकते, तो ये क्या करते हैं, ये एक प्रोटीन, प्रोटीन का उपयोग करते हैं, ये झिल्ली का प्रोटीन का, जिससे ये पार होते हैं। तो देखिए इसका एक स्टार पॉइंट है कि कुछ प्रोटीन के रास्ते हमेशा खुले होते हैं तथा कुछ नियंत्रित होते हैं। कुछ रास्ते हमेशा खुले होते हैं और कुछ नियंत्रित होते हैं। और यहाँ देखिए कि बाह्य कोशिकीय अणु, जैसे ये जो बाह्य कोशिकीय अणु है ये घूर्णित होकर के इस कोशिका के अंदर प्रवेश कर रहे हैं। तो यही बोला गया है, बाह्य कोशिकीय अणु घूर्णित होकर कोशिका के अंदर प्रवेश करते हैं। कैसे प्रवेश करते हैं, तो घूर्णित होकर प्रवेश करते हैं। और जो जल मार्ग होता है ना, यहीं से ही अब, अब जल भी तो इस बाकी जो जल विरागी एरिया है उससे तो पार नहीं हो पाएगा, तो इसीलिए भी प्रोटीन से ही पार होता है। तो जो जल को स्पेशली पार करवाने वाले जो आपके ये प्रोटीन्स होते हैं वो आठ विभिन्न एक्वापोरिन से मिलकर के बने होते हैं। किससे? आठ विभिन्न एक्वापोरिन्स से मिलकर के बने होते हैं। अब देखते हैं हमारा सक्रिय परिवहन। अब सक्रिय परिवहन में भी झिल्लिका का उपयोग तो होगा, लेकिन इसमें सांद्रता प्रवणता के विरुद्ध काम किया जाएगा, इसीलिए यहाँ ऊर्जा की आवश्यकता होगी। देखिए क्या है, झिल्लिका प्रोटीन की सहायता से सांद्रता प्रवणता के विरुद्ध अणुओं का सक्रिय परिवहन होता है। सक्रिय मतलब कि ऊर्जा लगता है, तो वहाँ हो जाएगा वो सक्रिय परिवहन। अब देखते हैं परासरण, ये बहुत इंपॉर्टेंट है परासरण। अब परासरण में क्या होगा कि इसमें ना विशेष रूप से एक विभेदित वर्णात्मक या फिर उसी को बोलेंगे पारगम्य झिल्लिका। परासरण में एक पारगम्य झिल्लिका होगी जिसके आर पर जल का विसरण होगा। विसरण मतलब विसरण आप समझ पा रहे होंगे कि वहाँ निष्क्रिय गति होगी और निष्क्रिय गति उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर होगी। तो ये होता है जल के जल के विसरण हेतु संदर्भित किया जाता है। परासरण एक एक विशेष प्रकार की पारगम्य झिल्लिका के आर पार जल के विसरण हेतु संदर्भित किया जाता है। अब सबसे लास्ट और इम्पॉर्टेंट है अंतःशोषण, और यहाँ से ही मोस्टली क्वेश्चन देखा जाता है अंतःशोषण से। एक विशेष प्रकार का विसरण है, ये भी एक प्रकार का विसरण ही है जिसमें ठोस या कोलाइड द्वारा पानी का अवशोषण कर आयतन वृद्धि करना शामिल होता है। देखिए विसरण कहने का अर्थ आप समझ पा रहे होंगे कि ये पहली कि ये निष्क्रिय होगी, उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर होगी। तो अंतःशोषण उसको बोलते हैं जिसमें किसी ठोस द्वारा या फिर किसी कोलाइड द्वारा क्या किया जा रहा है, विसरण किया जा रहा है, वो भी पानी का अवशोषण किया जा रहा होगा। तो इसमें इसका उदाहरण देखिए कि बीज तथा सूखी लकड़ी द्वारा जल का अवशोषण होता है। जल का अवशोषण बीज होगा या फिर सूखी लकड़ी द्वारा होता है। इससे दाब उत्पन्न होता है जो क्या करता है, नवोद्भिद को भूमि से बाहर निकालने में मदद करता है। इस चीज़ को समझने के लिए देखिए आपका कोई चना का पौधा है, मतलब चना का बीज है, वो क्या करेगा, वो वो अवशोषण करेगा, पानी को अवशोषित करेगा। अब पानी को अवशोषित करने से एक दाब उत्पन्न होगा, जिस दाब के कारण नवोद्भिद जो उसका नया तना, प्ररोह और उसका जो मूल है वो सब निकलेगा, मतलब भूमि से बाहर निकलेगा। नवोद्भिद क्या करेगा, भूमि से बाहर निकलेगा। किस कारण, वहाँ उत्पन्न हुए दाब के कारण। तो ये है इसका रीज़न। तो I hope आपको अंतःशोषण, परासरण, सक्रिय परिवहन, सुसाध्य विसरण और विसरण में अब कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। अगर आपको ये सब क्लियर है तो एक लाइक तो बनता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए thank you so much for your time.